दोस्तों हुमर्स के अकोडिंग बताया जा रहा है कि निव महिंदर स्कॉर्प्य के अंदर आपको दो इंजन ओफर किये जाएंगे पहला है 2.2 लीटर का डीजल एंजन जो प्रोडूस करेगा 160 भी एच्पी की पावर 380 एनम का टॉर्क और दूसरा है 2.0 लीटर का टरवो चार्ज पैट्र एंजन जिसके अंदर आपको पावर मिल जाएंगे अरां 180 भी एच्पी की पावर और 360 एनम का टॉर्क तो कहने का यह पावर पुराने वाली महिंद्रा स्कॉर्पी उसे काफी जादा है काफी बहतर भी है और जिन लोगों बहुत ही बढ़िया ओफ्रोडिंग कार चाहिए वह सकते हैं लेकिन इस गाड़ के लाउंच पहले किया रहा था दोहर 20 के अंदर दोहर 20 में हो गया अब इसका लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज केलियर कर दूँँ कि महिंद्रा स्कॉर्पीयो को गिलोगल एंसी एपी में फाइफ मैंसे जीरो स्टार मिलेते लेकिन महिंद्रा अपनी नैश जैनेशन स्कॉर्पीयो को फुल लोड्र सेफटी फीचरे साथ लाने जब महिंद्रा ने अपनी नैश जैनेशन थार को लॉंच किया था तब ग्लोगल एंसी एपी में महिंद्रा की थार को पांच मेंसे 4 श्टार मिलेते लेकिन अपनी नैश नेनेशन स्कॉर्पीयो लॉंच करने वाला है जो बिलकुल एक्सवी सेवन डावलो के जैसी ह होने वाली है बिल्कुली फुली हाइटेक तरीके से इसे फीचर मिलने वाले हैं आपको और अगर वीडियो पसंद रहे है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर क्रेस्ट कर देना ताकि जब भी भी मैं वीडियो डालूं तो आपके पास नोटिफि फीचर से लाँच करेंगे त्योंकि हमारी गाड़ी किसी भी गाड़ी से परफॉंग कर सके हर किसी सेग्मेंट में चाहे वो किया की सेल्टोस हो, MG हेक्टर और टाटा की सफारी हो क्योंकि मैंडर अपनी गाड़ी में 4x4 जरूर ओफर करेगा, वो SUV ही किया जिसके अंदर आपको 4x4 का ओप्सन ही ना मिले अब पहले पॉइंट की बात कर लें तो वो है इसका इंजन, न्यू स्कॉर्पियो के अंदर आपको दोनों ही इंजन ओप्सन देखने को मिलेंगे, पेट्रोल और डीजल, पेट्रोल इंजन आपको 2.0 लीटर का M-Stallion TGDI इंजन देखने को मिलेगा, जो लगव 170 BHP पार प स्पीड दो मैनूल टांसमिस्न साथ देखने को मिलेंगे, और इन दोनों ही इंजन में आपको 4x4 का ओप्सन देखने को मिलेगा, जो बहुत ज़्यादा बहता है एक सेग्मेंट के अंदर क्योंकि Tata Safari, MG Hector Plus और Ness General Hyundai की अलगजार में आपको 4x4 का ओप्सन नहीं मिलता, कही संरूप भी देखने को मिल सकता है, जो बहुत ही ज़्यादा हाइटेक है, क्योंकि कही न कहीं Scorpio अब एक ब्रैंड बन चुका है, और इतने ज़्यादा हाइटेक फीचर साथ लॉंच होने के बाद कई सारी गाड़ियों की सेल्स पर बहुत बड़ा एफेक्ट पढ़ने वा सेफटी, इस गाड़े में आपको ABS, EBD, Electronate Stability Control, Trapson Control, Heal Descent Control, Heal Hold Control, Iosophie Child Seed जैसे सेफटी फीचर मिल जाएंगे हर किसी वेरिंड में, यह गाड़ी ज्यादा रिलायवल बन सके, इसलिए इस गाड़ी की इतन या टैस्टिक की जाने हैं, और नियु महेंद्रा स्कॉर्पि इसके इंटिरियर में आपको काफ रहा बदलाव किये गाए हैं, इसके अंदर 10 इंका इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर सिस्टम, इसके अंदर वर्टिकली होडिजनल रियर एस इवेंट, पूस्ट स्टार्ट स्टॉप बटन, और इसके अंदर मुल्टि फ्रक्शनल इसके अंदर आपको कार्ट टेखनोलोजी और वायरलेस चार्जिंग, आटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल और पावर अड्जेश्टोर ड्रावर सीट और को ड्रावर सीट और इसके अंदर आपको पैनारोमिक संदूप भी देखने को मिल सकती है, निउ महिंद्रा स्कॉर यह अपने सेगमेंट में बहुत जादा भड़िया को अगर्ञिक पतर करें तो वह है उसकाे इसके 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 काफी बड़ा होने वाला है, क्योंकि इसके इसके की उसकी नापको पर लॉंग बॉनट और लार्ज बंपर देखने में मिलेगा डिजाइन के साथ इसके अंदर इंटेगरेटर गिल देखी दी गई है और इसके अलावा इसमें प्रोजेक्टर हैडलाइट विफ एलेडी डियारेल्स एंड एलेडी टेल लैंप और फॉर डिस ब्रेक के साथ दिया गया है सब कुछ और निव महिंद्रा स्कॉर्पियो को सिटी में हाइवे पर और हाई स्पीड पर टेस्टिंग करते देखा गया है और एस्ट्रीम वैदर में भी टेस्टिंग करते हुए देखा गया है क्योंकि यह गाड़ जैदा रिलावल बन सके इसलिए इसकी इतनी इस तक हो सकता है अगर वीडियो अच्छी लगे तो किनार को सब्सक्राइब कर दो लाइक कर दो और बस आज के लिए सिफ इतना ही